Hello everyone, welcome to school lesson. आज हम पढ़ेंगे Class 7th Science का Chapter 15 Light. तो इससे पहले वाले वीडियो में हम लोग ने रिफ्लेक्शन ऑफ Light देखा था। जो Light का डायरेक्शन होते हैं, अगर Light मिरर में या फिर कोई भी, अ, जो साफ़ पानी का सरफेस होते हैं उसमें अगर गिरते हैं तो मिरर जो है या फिर पानी का जो सरफेस है वो Light की जो डायरेक्शन है उसे बदल सकते हैं। तो उसी को देखने के लिए हम आज एक एक्टिविटी करेंगे। इस एक्टिविटी के लिए आपको चाहिए एक टॉर्च। टॉर्च को आपको एक चार्ट पेपर से इस तरीके से, अ, कवर करना है कि उसमें ना तीन स्लिट्स रहे। स्लिट्स का मतलब है इस तरीके से तीन कटा हुआ मतलब, अ, होल रहे उस स्लिट्स में, उस कवरिंग्स में। इस तरीके का आपको कवरिंग्स लेनी है। तो, अ, फिगर में दिखाया हुआ है, ये देखिए, ऐसा आपको, अ, जो है इस तरीके से कवर करना है जिसमें इसे तीन यहाँ पे जो दिया हुआ है ऐसा होल रहे, ठीक है। तो उसके बाद आपको क्या करना है, chart paper on a smooth wooden board. आपको एक स्मूथ सा वुडन वुड का मतलब लकड़ी का एक बोर्ड लेना है। उस बोर्ड में आपको चार्ट पेपर को वर्टिकली उसमें लगाना है। तो चार्ट पेपर को आपको क्या करना है, उस वुडन बोर्ड में वर्टिकली लगाना है, जैसे कि पिक्चर में दिखाया हुआ है। तो इस तरीके से आपको यहाँ पे ये जो वुडन का, हम्म, वुडन का जो आपने एक बोर्ड लिया है इसमें आपको चार्ट पेपर को वर्टिकली लगाना है। लगाने के बाद आपको क्या करना है, now direct the beam of light on the mirror from the torch with a slits. अभी आपको क्या करना है, ये जो टॉर्च था इसको आपको जला देना है। जला के आपको ये जो होल है इसमें से Light को गिरने देना है। कहाँ पे आप गिरने देंगे, मिरर में। Place the torch in such a way that, uh, uh, the its light seen along the chart paper on the board. Now adjust its position so that the light from the torch in the mirror at an angle. तो अभी आपको क्या करना है, जब आप Light को जला देंगे, ये जो तीन होल था, ये वाला होल, इसमें से Light क्या करेगा, मिरर पे गिरेगा। तो आपको इस, इस एंगल में रखना है कि जो Light है वो मिरर पे गिरे। तो फिर आप देखेंगे कि मिरर्स पे जब इस तरीके से Light जाएगा तो Light ऐसे करके वापस आएगा, है ना। तो ये क्या हो गया, Light का जो है डायरेक्शन चेंज हो गया। Light सीधी इस तरीके से गिरा था लेकिन वो फिर वापस इस तरीके से आ गया। यही क्या है, रिफ्लेक्शन ऑफ Light है। Does the mirror change the direction of light that falls on it? Yes, ठीक है, आपको बोला है कि क्या मिरर जो है वो Light का डायरेक्शन को चेंज किया है। ऑब्वियसली क्या है, ऐसे गिरा था ऐसे वापस आया है तो डायरेक्शन तो चेंज ही हुआ है।
Now move the torch slightly on the either side. तो अभी आप जो टॉर्च है उसको स्लाइटली मूव करके भी देख सकते हैं। Do you find any change in the direction of reflection light. अगर आप चेंज भी करेंगे तो भी अगर Light मिरर पे गिरेगा तो वो रिफ्लेक्ट करेगा, मतलब वो अपनी डायरेक्शन को चेंज करेगा, वो जब तक मिरर पे गिरता रहेगा तब तक। तो look into the mirror along the direction of the reflected light. आपको uh, जो है मिरर पे देखना है। Do you see the slits in the mirror? This is the image of the slits. तो आप जब देखेंगे तो आप देखेंगे जो स्लिट्स आपने जो तीन ऐसे करके बॉक्स बना के जो टॉर्च को कवर किया था, ये वाला जो स्लिट्स है इसका इमेज आपको मिरर में दिखने लगेगा। This is the image of the slits, यही है स्लिट्स का इमेज। तो इमेज क्या होता है कि जब हम लोग कोई भी एक चीज़ को मिरर के सामने रखते हैं तो एग्जैक्टली वही चीज़ मिरर में दिखता है, जो मिरर में दिखता है वो इमेज होता है। तो यहाँ पे हमें मिरर में क्या दिख रहा है, वो जो स्लिट्स हमने जो रखा था वो दिख रहा है। तो ये हो गया image of the slits. This activity shows how light gets reflected from a plane mirror. तो इस एक्टिविटी में से हमने देखा कि किस तरीके से Light जो है वो प्लेन मिरर में रिफ्लेक्ट करते हैं। Let us play around the images formed in mirrors and know little more about them. तो अभी आप कुछ और चीज़ों को भी मिरर के सामने रख के देख सकते हैं कि इसका इमेज किस तरीके से बनते हैं। तो यहाँ पे और एक एक्टिविटी है, एक्टिविटी 15.2। लेकिन इस एक्टिविटी को करने से पहले आपको कुछ सावधानियाँ बरतनी हैं। तो इस एक्टिविटी में आपको चाहिए कैंडल। कैंडल को आपको केयरफुली हैंडल करना है। It is better if the activity is performed in the presence of teacher and elder person. आपको केयरफुली तो हैंडल करना ही है, या फिर आप अपने एल्डर, अपने बड़े के सामने या फिर अपने टीचर के सामने इस एक्टिविटी को परफॉर्म करें। तो इस एक्टिविटी में आपको क्या करना है, place a lighted candle in front of plane mirror. तो आपको एक कैंडल, एक जला हुआ कैंडल को मिरर के सामने रखना है। Try to see the flame candle in the mirror. उसके बाद आपको मिरर में देखना है कि वो जो कैंडल का जो फ्लेम था, फ्लेम के साथ जो कैंडल था उसको आपको मिरर में देखना है। It appears as similar the candle is place behind the mirror. जब आप मिरर में देखेंगे तो आप देखेंगे कि जो रियल वाला जो कैंडल था वो कैंडल और जो मिरर का कैंडल था दोनों सेम दिख रहा है। Which appears behind the mirror is the image of the candle formed by the mirror.
तो जो आपको इमेज जो आपको मिरर में दिख रहा है, जो कैंडल आपको मिरर में दिख रहा है वो क्या है, वो इमेज है कैंडल का। तो आपने क्या रखा था, कैंडल के सामने एक ऑब्जेक्ट रखा था, और जो आपको मिरर में दिख रहा है वो क्या है, वो एक इमेज है। The candle itself is the object. तो जो रियल वाला कैंडल था वो ऑब्जेक्ट था, और जो मिरर में दिख रहा है वो क्या है, वो एक इमेज है। Now move the candle to, uh, the different position in front of the mirror. Observe each the image in each cases. तो आपको क्या करना है, अभी जो कैंडल है उसको अलग-अलग पोजीशन पे रखना है और मिरर पे आपको उसका जो इमेज है उसको केयरफुली देखना है कि वो कैसा होता है। तो इस एक्टिविटी के लिए आप इस तरीके से कैंडल को रखिए। ऐसे आप एक, अ, प्लेटफॉर्म ले लीजिए, वहाँ पे इस तरीके से कैंडल को प्लेस करें, उसके सामने आप एक, आ, जो है मिरर रख दीजिए। ये वाला जो कैंडल है जो आपने जलाए हैं, जो आपने, आ, प्लेटफॉर्म पे रखा है, ये हो गया ऑब्जेक्ट, और ये वाला जो कैंडल है ये है इमेज। तो, अ, यहाँ पे क्या है, Wuzu noted in his notebook is, uh, it is not surprising that my image of the same size as whether the mirror is small और लार्ज। यहाँ पे वुजू ने क्या बोला है कि, अ, जब आप लोग अपनी इमेज को, मतलब खुद को जब आप लोग मिरर में देखते हैं, मिरर छोटी हो चाहे बड़ी हो, आपकी जो पूरा का पूरा आपकी जो, अ, इमेज है, आपकी जो स-, अ, बॉडी है वो मिरर में दिख ही जाते हैं। ये कितना सरप्राइजिंग है कि छोटी से मिरर में भी आप पूरी तरीके से दिख जाते हो। तो उसके बाद क्या बोला है, was the mirror upright in each cases. तो आप, अ, जब देखेंगे क्या मिरर जो है वो हर केसेस में अपराइट है, मतलब did the flame appear top of the candle of the such image is called erect. मतलब जब आप लोग देखेंगे, मतलब आप लोग क्या कर रहे थे कि कैंडल का जो पोजीशन है उसे आप लोग हिला रहे थे, है ना। जो तब जब आप लोग, अ, कैंडल के पोजीशन को हिला रहे थे तो आप लोग क्या देख रहे थे कि ये जो फ्लेम था ये हर बार क्या ऊपर की तरफ ही था, आप राइट, आप राइट की तरफ ही था, या फिर ये फ्लेम कई बार नीचे या फिर इस साइड में ऐसे चला गया था। ऑब्वियसली ऐसा नहीं होता है, जो जैसा होता है ऑब्जेक्ट जैसा होता है इमे-, इमेज भी वैसे ही दिखते हैं। चाहे आप क्यों, कोई भी, अ, जगह पे खड़े हो जाए, किसी भी एंगल पे खड़े हो जाए, सेम ही होता है।
तो जो इमेज होते हैं वो सीधी देखने लगते हैं, है ना। तो जो इमेज सीधी देखते हैं उसे इरेक्ट कहा जाता है। इरेक्ट का मतलब होता है सीधा, तो वो उल्टा नहीं हो जाता है कि हम लोग मिरर पे देख रहे हैं तो इमेज जो है वो उल्टा हो गया, तो ये फ्लेम नीचे आ गया और नीचे वाला पार्ट ऊपर आ गया, ऐसा नहीं होता है। इस तरीके से सीधी ही दिखते हैं। सो ऐसे इमेज को इरेक्ट इमेज कहा जाता है। An image formed by a plane mirror is erect and of the same size as the object. तो एक प्लेन मिरर में जब आप खुद की इमेज को देखते हो तो इमेज जो है इरेक्ट होते हैं, सीधी होते हैं और सेम साइज़ के होते हैं, जैसे कि ऑब्जेक्ट होते हैं, ऑब्जेक्ट की तरह सेम साइज़ का ही इमेज भी होता है। तो now place a vertical screen behind the mirror. अभी आपको क्या करना है, मिरर के पीछे एक वर्टिकल स्क्रीन लगाना है। वर्टिकल का मतलब होता है इस तरीके का सीधा, ठीक है। वर्टिकल एक जो है स्क्रीन आपको मिरर के पीछे लगाना है। सपोज यहाँ पे मिरर है, यहाँ पे आपको क्या करना है, एक वर्टिकल स्क्रीन लगाना है। Try to obtain the image of the candle on the screen. और अभी आपको देखना है कि आ, <clears throat> ये जो मिरर है इसमें आपको इमेज देखना है कैंडल का, ठीक है। Can you get the image on the screen. तो आप जो ये स्क्रीन है, पीछे वाला स्क्रीन है, उसमें कहीं पे भी आपको कैंडल का जो इमेज है वो दिख रहा है। Can you get the image on the screen now. तो स्क्रीन में किस तरी, कोई तरीके की क्या कोई आ, जो है इमेज दिख रहा है। You will find that the image of the candle can not be obtain on the screen. तो आपने क्या किया था, मिरर के पीछे एक स्क्रीन लगाया था और वर्टिकली। तो जब आपने इसके सामने कैंडल को रखा और आपने देखने की कोशिश की इस स्क्रीन में कि क्या इसका इमेज आते हैं, तो आपने देखा कि ये जो पीछे वाला जो स्क्रीन था यहाँ पे किसी भी तरीके का कोई भी जो है इमेज नहीं दिख रहा है। What about the distance of the image from the mirror, let us perform another activity. तो जो है आपको यहाँ पे देखना है कि इमेज में से मिरर का डिस्टेंस क्या था, उसे देखने के लिए आपको एक दूसरा एक्टिविटी करनी है जो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you.